नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका स्वागत करता हूं। सबसे पहले आपको बताऊं कि किस तरीके से बीते दिनों पनामा पेपर लीक में किस तरीके से ऐश्वर्या राय बच्चन को ईडी ने समन करी और उनसे पूछताछ हुई छह घंटे। अब इस पर राज्य भवन में किस तरीके से अपनी आपा खो बैठती हैं jaya bacchan, लेकिन किस रीजंस की वजह से अपनी आपा खो देती हैं, कौन सा रोग है इनको और क्या प्रॉब्लम है जिस कारण से ये बार-बार विवादों में आ जाती हैं, बताऊंगा आपको इस video में, जिसका खुलासा हुआ है। और आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरीके से एसएसआर मामले पे भी ये jaya bacchan भड़की थी, वो भी बात करेंगे। और आपको ये भी बताएं कि एक बहुत बड़ा ड्रग्स पेडलर जिस तरीके से गिरफ्तार हुआ, एसएसआर केस से पूरा कनेक्शन जो है वो निकल करके सामने आ रही है। और जिस तरीके से सिद्धार्थ अभी जेल में है उसका भी पूरा कनेक्शन निकल करके सामने आ रहा है। सबसे पहले बात करेंगे आपको कि किस तरीके से बातों बातों पे चिढ़ जाती हैं jaya bacchan और उनको किस तरह का रोग है, क्या प्रॉब्लम है कि वो बार-बार इस तरह का रिएक्शन दे देती हैं और सोशल मीडिया पे पूरी तरीके से ट्रोल होने लगती हैं। पिछले दिनों टीएमसी के सपोर्ट में जब ये बंगाल जाती हैं तो वहां पे एक फैन सी इनसे सेल्फी लेने के लिए काफी ज्यादा मशक्कतें करने लगता है, काफी ज्यादा कोशिशें करने लगता है। jaya bacchan इरिटेट होकर के कोहनी मार देती हैं और कहती हैं कि चल हट, सामने से निकल। इस तरीके से इरिटेट होकर के jaya bacchan उस अपने जो इस तरह का अभिनय वो करती हैं, इस तरह का प्रेसेंस दिखाती हैं वो, लेकिन अपने फैंस पे इस तरह का दुर्व्यवहार करती हैं, ये अपने आप में बहुत ही शर्म की बात है। लेकिन ये करती हैं, लेकिन क्यों करती हैं, ये कौन से बीमारी है, इनको बताएंगे आगे। अब राज्य भवन में जिस तरीके से jaya bacchan ने जो अपनी बात रखी, तो पूरी तरीके से अब यहां पे सोशल मीडिया पे जितने भी सारे रिपोर्टर थे या फिर नेशनल टीवी पे जितने सारे रिपोर्टर थे, वो अपनी बात कहने लगे कि jaya bacchan इस तरह की विवादित बयान कैसे दे सकती हैं कि मेरा गला ही घोट दो, मेरे, मुझे श्रापित पूरी तरीके से उन्होंने कर दिया पूरे बीजेपी को कि तुम्हारा भी नाश होगा, इस तरह के वाक्य का प्रयोग किया। तो यहां पे एक बहुत बड़े रिपोर्टर हैं जो कि सुशांत सिन्हा नाम है, उन्होंने ट्वीट करके साफ तौर पे यह कह दिया कि इतना अहंकार कैसे, ये किस बात की अहंकार है कि राजभवन में एक चेयर के सामने इस तरह की विवादित बयान दे दिया इन्होंने, जहां पे इतने बड़े-बड़े मंत्री और एक हारा हुआ नेता इस तरह का विवादित बयान दे रहा है और बीजेपी को पूरी तरीके से टारगेट कर रहा है। ये अपने आप में एक बहुत ही शर्म की बात है। आगे उन्होंने यह भी कहा कि हमें विश्वास नहीं हो रहा है jaya bacchan के इस विवादित बयान को सुनकर के कि ये गुड्डी वाली प्यारी सी अभिनेत्री हैं, जिस तरीके से इतनी प्यारी सी वो दिखती थी, भोली सी दिखती थी, हालांकि इतना ज्यादा गुस्सा और एरोगेंट आखिर ये क्यों है।
आखिर इस तरह का विवादित बयान ये क्यों देती हैं बार बार? आगे उन्होंने कहा कि किस तरीके से अमिताभ बच्चन और उनके बच्चन परिवार में जो लोग हैं वो कैसे झेलते होंगे, लेकिन ये किस तरह का ऐसा रिएक्शन देती हैं, पहले आपको बात करेंगे, लेकिन कुछ घटनाओं के बारे में बात करेंगे। एक बार आपको यह भी याद होगा कि राज्य भवन में ही एक बार रवि किशन ने एसएसआर की हत्या के मामले को पूरी तरीके से उठाया था और पूरे ड्रग्स नेक्सस को सामने ला करके रख दिया था। तो इस पर पे jaya bacchan ने यह कहा था कि जिस थाली में खाते हैं उसी में छेद करते हैं और पूरे बॉलीवुड इंडस्ट्री को बदनाम करते हैं। तो इस तरह की विवादित बयान देने के बाद पूरी मुंबई पुलिस इनके घर के आगे पूरा कर्फ्यू लगा देती है और पूरे तरीके से इनकी रक्षा के लिए खड़ा हो जाती है, क्योंकि इस तरह की ये कोई नई बात नहीं है। ये एरोगेंट होकर के, गुस्सा होकर के कुछ भी बयान दे देती हैं। एक बार ऐसे ही भीड़ में जब ऐश्वर्या राय बच्चन जब जा रही थी तो पेपराजी बस ये कहते हैं ऐश्वर्या ऐश्वर्या, तो पूरी तरीके से भड़क जाती हैं और ये कहती हैं कि थोड़ा तमीज में बात करो, इस तरह से क्या ये तुम्हारी बहन लगती है कि ऐश्वर्या तुम्हारी दोस्त लगती है कि तुम इसे ऐश्वर्या ऐश्वर्या कह रहे हो, या तो ऐश्वर्या बच्चन कहो या तो ऐश्वर्या जी कहो। तो इस तरह की भी विवादित बयान इन्होंने दे दिया। एक बार तो हद हो गई, जब भीड़ से ये निकल रही थी तो एक पेपराजी नहीं इनकी फोटो मोबाइल से क्लिक कर ली, तो फिर वहां पे वो पूरी तरीके से उनको झाड़ने लगी, पूरी तरीके से उनको डांटने लगी और कहने लगी कि किसका ऑर्डर लेकर के तुमने ये फोटो क्लिक करवाई है, किसने तुमको ऑर्डर दे दिया है। हालांकि उसने फोटो को भी डिलीट कर दिया, माफी भी मांगा, लेकिन फिर भी jaya bacchan का गुस्सा शांत नहीं हुआ। अब आपको बताऊं कि ये सारा जो गुस्सा है वो किस रीजन से jaya bacchan को आता है, क्यों आता है। ये अभिषेक बच्चन ने भी ये कहा कि मेरी माताश्री को भीड़ से काफी ज्यादा दिक्कतें होने लगती हैं, भीड़ में ये कहीं जाती हैं, अगर इनके साथ कोई सेल्फी लेना चाहता है, फोटो क्लिक करवाना चाहता है, तो ये काफी ज्यादा इरिटेट हो जाती हैं, गुस्सा हो जाती हैं। और आपको ये भी बताऊं कि क्लोस्ट्रोफोबिया की वजह से ये सारी प्रॉब्लम होती है jaya bacchan को। ये कहीं भी विवादित बयान दे देती हैं, गुस्सा इनको बहुत जल्द आ जाता है। अब एसएसआर मामले में किस तरीके से एनसीबी ने ड्रग्स नेक्सस को एक्सपोज किया और बहुत सारे लोग इसमें शामिल थे और बहुत सारे लोग गिरफ्तार भी हुए। लेकिन आपको बताऊंगा कि इसमें पूरी तरीके से जो नया कनेक्शन निकल करके सामने आया है वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। आपको बताऊं कि पिछले दिनों जो अगस्त महीने से यानी पांच महीने से अरमान कोहली जो हैं वो जेल में बंद हैं। अब ये क्यों बंद हैं और क्या कनेक्शन है पूरे तरीके से इनका एसएसआर मामले में, ये पूरी चीज बात करेंगे आज इस video में। लेकिन आपको बताऊं कि सबसे पहले आपको लेकर के चलता हूं कि एक बहुत बड़ा ड्रग्स पेडलर ajay raju singh, जो कि बहुत ही खास आदमी है अरमान कोहली का, और ये ajay raju singh जो है वो बहुत बड़ा ड्रग्स पेडलर है और ये अरमान कोहली को ड्रग्स मुहैया करवाता था।
जब अरमान कोहली को जब पूरी तरीके से शक में ये आए तो एनसीबी जो है वो अजय राजू सिंह को पहले डिटेन करती है, उनसे पूछताछ करती है, देन उसके बाद कुछ सोर्सेज निकल करके सामने आता है, तब जाकर के अरमान कोहली के घर पे छापा मारी जाती है और वहां पे कोकीन बरामद होती है और उनको गिरफ्तार किया जाता है। अब यहां पे जो नया सोर्सेज और सूत्रों से जो खबर आ रही है वो ये आ रही है कि जो सिद्धार्थ हैं वो अभी जेल में बंद हैं, सात से आठ महीने से वो बंद हैं जेल में और पूरी तरीके से वो भी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से जमानत मिल जाए। अब यहां पे जो नया खबर जो आया है, नया मामला जो निकल करके सामने आया है वो ये आया है कि अजय राजू सिंह जो कि अभी एनसीबी ने इनको गिरफ्तार किया था और इनका लिंक जो बताया जा रहा है कि Sidharth pithani से भी हो सकता है। और आपको बताऊं कि इन दोनों का अगर रिश्ता जो है, अगर पूरी तरीके से सबूतों के साथ अगर ये सब सिद्ध हो जाता है तो यहां पे अब आपको बता दूं कि अरमान कोहली की तो मुसीबत बढ़ चुकी है, क्योंकि हाल में इन्होंने जमानत की आर्जी डाली थी, वो पूरी तरीके से खारिज हो गया। अब Sidharth pithani तो पूरी तरीके से अपनी अरमान कोहली के भी चपेटे में अब फंस चुके हैं और जिस तरीके से एक नया पेडलर का नाम सामने आया है अजय राजू सिंह का, तो ऐसी स्थिति में उनका भी जमानत कहीं ना कहीं अब फंसता हुआ दिख रहा। नौ महीना होने वाला है और अभी तक उनकी जमानत जो है वो पूरी तरीके से लटकी पड़ी है। हालांकि इन सारे मुद्दों पे, इन सारे बातों पे आप लोग क्या सोचते हैं, आप लोगों की क्या मंशा है, जरूर अपनी विचार व्यक्त कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और अपना ध्यान रखिएगा। Thanks for watching my videos. जय हिंद।